दोस्तों शुरू करते हैं एक्सरसाइज 6.5 से question number one. Sides of triangles are given below. आपको किसी ट्रायंगल की तीनों साइड्स दी हुई हैं। Determine which of them are right triangles. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा जो पेयर है वो किसी राइट ट्रायंगल की साइड्स हो सकती हैं। In case of a right triangle write the length of its hypotenuse. अगर राइट ट्रायंगल है तो फिर उस केस में आपको उसका हाइपोटेन्यूज भी बताना है। देखिए राइट ट्रायंगल की प्रॉपर्टी ये होती है कि जो 90 डिग्री का एंगल होता है उसके सामने सबसे बड़ी साइड होती है और सबसे बड़ी वाली साइड को बोलते हैं हाइपोटेन्यूज, और बाकी की ये जो दो साइड्स होती हैं ये आपकी बेस या परपेंडिकुलर होती हैं। तो ये पता चलाने के लिए कि आपकी जो गिवन साइड्स हैं वो किसी राइट ट्रायंगल की हैं या नहीं है, उसका सिंपल सा ये है कि सबसे बड़ी जो साइड होती है उसका स्क्वायर यानी हाइपोटेन्यूज जो है, और अगर इसे मैं बेस मान लूँ, इसे परपेंडिकुलर, तो सबसे बड़ी साइड यानी कि हाइपोटेन्यूज उसका जो स्क्वायर होता है वो आपके बाकी की दो साइड्स के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। ये चीज़, यही पाइथागोरस थ्योरम होती है। तो आपको क्वेश्चन में जस्ट ये करना है कि सबसे बड़ी वाली साइड का स्क्वायर करना है और फिर बाकी की जो दो साइड्स हैं उनका स्क्वायर करके उनका सम करना है और फिर ये देखना है कि क्या वो दोनों आंसर्स आपके बराबर हैं। अगर इक्वल है तो वो साइड्स आपकी राइट ट्रायंगल की हो सकती हैं, नहीं तो नहीं है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन शुरू करते हैं। यहाँ सबसे बड़ी साइड है आपकी 25, तो मैं 25 को लेता हूँ और इसका स्क्वायर करता हूँ, तो 25 इंटू ट्वेंटी फाइव ये होता है आपका 625। 25 तक के तो स्क्वायर्स आपको पता होने चाहिए। अगर आपको नहीं आते हैं तो आप इसको ऐसे 25 इंटू ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो 625 ही आएगा। अच्छा, अब लेते हैं इसकी दो छोटी साइड्स को। छोटी साइड्स हैं इसमें आपकी 7, इसका स्क्वायर करेंगे, इसमें प्लस करेंगे 24 का स्क्वायर। दो छोटी साइड्स ये हैं। अब 7 का स्क्वायर होता है आपका सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन और 24 का स्क्वायर होता है 576, और जब इनका सम किया तो ये भी आपका 625 हो जाएगा। तो फर्स्ट केस के अंदर आपने देखा कि सबसे बड़ी वाली साइड का जो स्क्वायर है वो 625 आया और जो बाकी की दो साइड्स हैं उनके स्क्वायर का सम भी आपका 625 आ गया। तो इस हिसाब से ये जो साइड्स हैं ये आपकी किसी राइट ट्रायंगल की हैं। तो therefore They are sides of a right triangle. अब अगर साइड्स हैं राइट ट्रायंगल की तो फिर आपको हाइपोटेन्यूज बताना है। हाइपोटेन्यूज होता है आपका सबसे बड़ा वाला, तो इसके अंदर हाइपोटेन्यूज आपका 25 सेंटीमीटर है and hypotenuse is equal to 25 centimetre. तो इस तरह करने हैं ये पार्ट्स आपको। चलिए सेकंड पार्ट देखते हैं। सबसे पहले देखिए आप अपनी सबसे बड़ी साइड को, सबसे बड़ी इनके अंदर है आपका 8, तो 8 का स्क्वायर करते हैं, एट एट ज़ार हो गया 64। अब बाकी की दो ले लेते हैं छोटी वालियों को, ये 3 है इसका स्क्वायर किया, प्लस दूसरी वाली आपकी 6 है इसका स्क्वायर किया। 3 का स्क्वायर होता है आपका थ्री थ्री ज़ा नाइन, सिक्स का स्क्वायर होता है सिक्स थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, और जब इन दोनों को प्लस किया तो ये आपका 45 आया। तो इसमें आपने देखा जो सबसे बड़ी वाली साइड है उसका स्क्वायर तो आया 64, और बाकी की जो दो छोटी साइड्स हैं उनके स्क्वायर का जो सम आया वो आया आपका 45। तो ये तो बराबर नहीं है, तो आपका रिजल्ट होगा they are not sides of a right triangle, they are not sides of a right triangle. अब जब ये साइड्स हैं ही नहीं तो इसके अंदर आपको हाइपोटेन्यूज है ही नहीं। हाइपोटेन्यूज आपको तभी बताना है जब आपका प्रूफ हो जाए कि ये साइड्स राइट ट्रायंगल की हैं। अगर साइड्स ही राइट ट्रायंगल की नहीं है तो इसमें हाइपोटेन्यूज होगा ही नहीं, तो वो आपको लिखना ही नहीं है। चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड में आपको साइड्स दी हुई हैं 50, 80 और 100 सेंटीमीटर। तो सबसे बड़ी को लेते हैं पहले, यह है आपका 100, इसका स्क्वायर करेंगे तो 100 इंटू हंड्रेड, एक दो तीन चार, चार तो आ गई आपकी ज़ीरो और वन वन ज़ार वन, ये आ गया आपका, यानी कि 10,000। अब लेते हैं अपने बाकी की दो साइड्स को जो छोटी वाली हैं, एक है 50, इसका स्क्वायर करना है और इसमें प्लस करना है आपको दूसरी वाली साइड के स्क्वायर का, ये चीज़। और 50 का स्क्वायर जब करेंगे, देखिए जब भी किसी चीज़ का स्क्वायर करते हैं ना और आपका उसमें ज़ीरो है पीछे, तो ज़ीरो ज़ीरो आपस में ऐड हो जाते हैं, मतलब ज़ीरो और ज़ीरो दो ज़ीरो हो गए ना, और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो बिना किए डायरेक्ट भी आप लिख सकते हैं ऐसे। इसी तरह से अगर 80 का करेंगे तो 80 इंटू एट्टी, तो पीछे के दो ज़ीरो हो गए तो आंसर में तो दो ज़ीरो आएंगे ही, और एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, ये हो गया। 50 का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, एट्टी का स्क्वायर आपका सिक्सटी फोर हंड्रेड। अब जब इन्हें सम करते हैं तो पीछे का ज़ीरो ज़ीरो, नेक्स्ट भी ज़ीरो ज़ीरो, हंड्रेड पे फोर है, फोर और फाइव आपका नाइन हो गया, और थाउजेंड पे सिक्स और टू एट हो गया, एट नाइन ज़ीरो ज़ीरो। तो इसमें आपने देखा कि सबसे बड़ी वाली साइड का स्क्वायर तो आया टेन थाउजेंड और बाकी की दो छोटी साइड्स के स्क्वायर का जो सम आया वो आया आपका एट नाइन ज़ीरो ज़ीरो, और ये बराबर नहीं है, तो इसलिए ये तीनों साइड्स किसी राइट ट्रायंगल की नहीं है। तो they are not sides of a right triangle. चलिए फोर्थ पार्ट देखते हैं। सबसे बड़ी साइड को उठाते हैं पहले, ये है इसमें आपका थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर करते हैं यानी थर्टीन इंटू थर्टीन, तो थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है। फिर आपकी दो छोटी साइड्स को लेते हैं, ये ट्वेल्व है और एक फाइव है, तो ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे, इसमें प्लस करेंगे फाइव का स्क्वायर, ट्वेल्व का स्क्वायर यानी कि twelve into twelve plus five into five, तो ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर और प्लस फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। जब इन्हें प्लस किया तो फाइव और फोर आपका नाइन हो गया, यहाँ से फोर और टू आपका सिक्स हो गया, और ये one hundred, one hundred sixty nine. तो इसमें आपने देखा कि सबसे बड़ी वाली साइड का स्क्वायर 169 आया और बाकी की जो दो छोटी साइड्स थीं उनके स्क्वायर का जो सम है वो भी 169 आया। तो ये तीनों साइड्स आपकी किसी राइट ट्रायंगल की ही हैं, तो they are sides of a right triangle. अब राइट ट्रायंगल की साइड्स हैं तो आपको हाइपोटेन्यूज भी बताना है। हाइपोटेन्यूज होता है आपका सबसे बड़ी वाली साइड जिसकी लेंथ सबसे ज़्यादा हो, तो इस क्वेश्चन में वो आपका थर्टीन है and hypotenuse is thirteen centimetre. तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन था। चलिए इसके बाद करते हैं question number two. Question two की लैंग्वेज में पढ़ता हूँ बुक से। P Q R is a triangle right angled at P. P Q R एक राइट ट्रायंगल है एट पी पर, यानी कि पी के ऊपर आपका 90 डिग्री है। तो सबसे पहले तो मैं फिगर ही बना लेता हूँ। ये मैंने बनाया एक राइट ट्रायंगल और पी के ऊपर मेरा 90 डिग्री है, तो ये मेरा पी है और ये 90 का निशान। अब आर और क्यू है ना, वो मेरी चॉइस है, मैं कहीं भी रख सकता हूँ। मैं आर को ऊपर लिख लेता हूँ और क्यू मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। आगे बढ़ें, And M is a point on Q R such that P M perpendicular to Q R. M कोई पॉइंट है वो आपके आर क्यू के ऊपर है यहाँ पे, और वो इस तरह से है कि ये जब पी से टकराएगा यानी पी एम बनेगा तो ये परपेंडिकुलर है, ये गिवन है इस तरह से आपको P M perpendicular to R Q. Show that P M square is equal to Q M, तो इसमें आपको टू शो करना है पी एम का square is equal to Q M into, ये डॉट है, डॉट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, एम आर। ये आपको इसमें शो करना है। तो गिवन को मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ लैंग्वेज में, यहाँ पे मैं गिवन लिखता हूँ right triangle R P Q या P Q R right angle at P, एक तो ये दिया हुआ है, दूसरा आपको ये दिया हुआ है कि जो पी एम बन रहा है इसके अंदर वो आपका परपेंडिकुलर है आर क्यू के, ये गिवन है, ये आपको टू शो करना है। अब देखिए इसको शो करने के लिए जब आप इसे इन रेशियोज को देखेंगे, मैं इसे थोड़ा सा एक्सपेंड करता हूँ, यहाँ से सॉल्यूशन देता हूँ। ये जो पी एम है आपका, पी एम का स्क्वायर है, तो मैं इसे P M into P M लिख सकता हूँ, इज इक्वल टू ये आपका Q M into M R. अब ये चीज़ मुझे जब लानी है तो सबसे पहले मुझे ये देखना है कि ये जो रेशियोज़ हैं ये मेरी कौन से ट्रायंगल के अंदर आ रही हैं। उन ट्रायंगल्स को मुझे पहचानना है, उन्हें फिर सिमिलर करना है, और जब उन्हें सिमिलर कर देंगे तो फिर हमें अपना ये रिजल्ट भी मिल जाएगा। अब एक थ्योरम मैं आपको बताता हूँ 6.7। थ्योरम 6.7 क्या है कि किसी राइट ट्रायंगल में अगर 90 डिग्री वाले एंगल से हाइपोटेन्यूज के ऊपर 90 डिग्री पड़ जाता है, यानी कि परपेंडिकुलर पड़ जाता है, जैसा कि आपके इस फिगर में भी हो रहा है आर पी क्यू के अंदर 90 डिग्री से हाइपोटेन्यूज के ऊपर परपेंडिकुलर पड़ा हुआ है, तो जब ऐसा होता है ना तो ये जो दो छोटे ट्रायंगल बनते हैं ये आपस में सिमिलर हो जाते हैं। एक तो ये बात, दूसरी बात ये कि ये बारी-बारी से दोनों इस बड़े ट्रायंगल के भी सिमिलर हो जाते हैं। अगर मैं इसे लिख के दिखाऊं आपको तो इसका मतलब ये है कि पी क्यू एम छोटा वाला आपका सिमिलर हो जाएगा पी एम आर के, दोनों आपस में एक दूसरे के सिमिलर हो जाएँगे। दूसरा ये कि पी क्यू एम अकेला इस पूरे के सिमिलर हो जाएगा आर पी क्यू के, और फिर दूसरा वाला आर पी एम ये पूरे का आर पी क्यू का। तो ये कहती है थ्योरम 6.7। हम डायरेक्ट थ्योरम से भी कर सकते हैं इसको, लेकिन थ्योरम लगाने से ना डायरेक्ट आपका रिजल्ट नहीं आएगा। दूसरा ये भी आपको नहीं पता चलेगा कि कौन से ट्रायंगल के अंदर आपकी कौन सी साइड्स कोरस्पॉन्डिंग है और एंगल्स कौन से हैं। तो आप इसे पूरे तरीके से करना। सबसे पहले हम ये पहचानेंगे कि हमारा जो पी एम है ना, पी एम, क्यू एम और एम आर, ये कौन से ट्रायंगल्स में आ रहे हैं। देखिए पी एम ये रहा, क्यू एम ये रहा और एम आर ये रहा एम आर। तो पी एम, क्यू एम और एम आर ये मेरे इन दो छोटे ट्रायंगल्स में आ रहे हैं, पी क्यू एम के अंदर और पी एम आर के अंदर। तो ये दोनों ही मुझे सिमिलर प्रूव करके दिखाने, वहाँ से फिर मेरा रिजल्ट आ जाएगा। तो लेते हैं सवाल को। In triangle P M Q and P M R and triangle P M R. अब इन दो ट्रायंगल्स के अंदर जब आपको इन्हें सिमिलर प्रूफ करना है तो देखिए आपको इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें सेम दिख रही हैं। मैं इसमें एंगल्स का नाम लिख लेता हूँ। इसका नंबर मैंने वन रख लिया, इसका नंबर टू रख लिया, इस एंगल का नंबर मैं थ्री रख लेता हूँ, इसका नंबर मैं फोर रख लेता हूँ और इसका रख लेता हूँ फाइव। मुझे इन एंगल्स की ज़रूरत पड़ेगी इस क्वेश्चन के अंदर, इसलिए मैंने इनके नाम रख लिए। अच्छा, अब आप देखिए अपने दोनों छोटे ट्रायंगल में एंगल वन आपका 90 डिग्री है और इस वाले में आपका एंगल 290 डिग्री है। तो पी एम क्यू के अंदर आपका एंगल वन और पी एम आर के अंदर आपका एंगल टू, ये दोनों आपस में बराबर हैं। रीज़न, क्योंकि ये दोनों के दोनों आपके 90 डिग्री हैं। 90 क्यों है? क्योंकि ये बुक में दिया हुआ है given, P M perpendicular to R Q है, परपेंडिकुलर 90 डिग्री पे होता है। एक तो ये हो गया। अब अगर एक एंगल और मिल जाए मेरे को दोनों ट्रायंगल में सेम, तो फिर मेरे दोनों ट्रायंगल आपके सिमिलर हो जाएँगे। अब दूसरा एंगल निकालने के लिए इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए आप पी एम क्यू को देखिए पहले, in triangle P M Q, P M Q आपका मिला है, ये एंगल वन, एंगल फोर और एंगल फाइव से मिलके बना है, और तीनों का जो सम होता है वो 180 होता है, आपको पता है, जिसमें एंगल वन की वैल्यू आपको पता है कि ये 90 है, तो एंगल फोर और एंगल फाइव आपके कितने हो जाएँगे? देखिए तीनों मिलके 180 के हैं, तो एंगल फोर और एंगल फाइव आपके हो जाएँगे 180 माइनस ये वाला 90, यानी एंगल फोर और एंगल फाइव दोनों मिलके आपके 90 डिग्री के हो जाएँगे इस ट्रायंगल के अंदर। तो यहाँ से मुझे ये पता चला कि फोर प्लस फाइव नाइन्टी डिग्री हो गया। अच्छा, अब अपने वन और टू पे ध्यान दें। आपका वन और आपका टू, या वन और टू को नहीं, आप थ्री और फोर को देखें यहाँ पे, क्योंकि इसमें फोर का यूज़ हो रहा है। थ्री और फोर पे आप ध्यान दें तो दोनों के दोनों मिलके नाइन्टी के हो रहे हैं, यानी angle three plus angle four ये भी आपका नाइन्टी है। अब ये नंबर वन और ये नंबर टू, इन दो चीज़ों पे आप ध्यान दें तो आपको मिलेगा कि angle four plus angle five ये भी नाइन्टी है, और इसी के बराबर आपका angle three plus angle four है। ये दोनों बराबर ही तो हैं, इनकी वैल्यू बराबर है, मैंने आमने सामने रख लिया। अब दोनों तरफ आपका एंगल फोर है, तो एंगल फोर से एंगल फोर कट गया। तो यहाँ से आपको क्या रिजल्ट मिला? यहाँ से रिजल्ट मिला कि एंगल फाइव आपके एंगल थ्री के बराबर आ गया, यानी एंगल फाइव और एंगल थ्री आपके बराबर है, और एंगल फाइव आ रहा है आपके पी क्यू एम ट्रायंगल के अंदर और एंगल थ्री आ रहा है आपके पी एम आर के अंदर। तो हमें दूसरा एंगल मिल गया। अब लिख देते हैं इसका एंगल फाइव, इसका एंगल थ्री। आप चाहें तो ये चीज़ यहाँ पे दिखा भी सकते हैं। चलिए, दो एंगल मिल गया आपको। तो therefore triangle P M Q is similar to triangle. अब देखिए यहाँ एक बहुत ख़ास चीज़ है जिस पे आपको ध्यान देना है। जब आप ट्रायंगल्स लेते हैं तो आप अपना नाम कैसे भी किसी भी तरह से लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप सिंबॉलिक फॉर्म में उन्हें दिखाते हैं ना, तो आपका जो सिंबॉलिक फॉर्म होता है वो इस तरह से होना चाहिए कि उसके अंदर देखने भर से ही ये पता चल जाए कि कौन से एंगल्स कॉरेस्पॉन्डिंग हैं और कौन सी साइड्स कॉरेस्पॉन्डिंग हैं। उसके हिसाब से आपको सिंबॉलिक फॉर्म लिखनी होती है। अब अगर मैंने पी एम क्यू लिखा है तो सिंबॉलिक फॉर्म में इसका जो सिमिलर होगा ट्रायंगल वो मुझे ध्यान से लिखना होगा। उनकी मैं पहले यहाँ पे तीन जगह बना लेता हूँ ऐसे। अब मैं ये देखता हूँ कि मैंने यहाँ पे पी एम क्यू लिखा है और इनमें मेरा वन मेरे टू के बराबर है, यानी कि P का करस्पॉन्डिंग क्या होगा। देखिए P का करस्पॉन्डिंग इसके अंदर आपका क्या हो रहा है, P का करस्पॉन्डिंग मुझे डायरेक्ट अभी नहीं मिल रहा, मैं M पे चलता हूँ। मेरा M का करस्पॉन्डिंग क्या हो रहा है इसके अंदर, M का करस्पॉन्डिंग मेरा हो रहा है, क्योंकि इसके अंदर जो M है वो भी वन है और इसके अंदर जो M है वो टू है, तो वन और टू आपस में बराबर है। तो मेरा M का करस्पॉन्डिंग मेरा M है, इस ट्रायंगल का M इस ट्रायंगल के M के बराबर है। ये मेरा दूसरी जगह पे है ना, तो मुझे यहाँ की सेकंड प्लेस पता चल गई। अच्छा, अब मैं देखता हूँ कि Q के करस्पॉन्डिंग क्या है। देखिए Q आपका एंगल फाइव है और एंगल फाइव आपके एंगल थ्री के बराबर है, और यहाँ पे जो थ्री है ऊपर वाले ट्रायंगल में आरपीएम में, वो एंगल P है। तो यानी Q का करस्पॉन्डिंग दूसरे वाले ट्रायंगल में है आपका P। तो सेकंड और थर्ड मुझे मिल गए, सो सॉरी हाँ सेकंड और थर्ड प्लेस वाले मुझे मिल गए। यहाँ पे तीन नंबर होते हैं ट्रायंगल का नाम लिखने के लिए और मुझे दो मिल गए, तो तीसरा बचा कौन? देखिए पी एम आर है ना, पी एम आर में से मुझे पी मिल गया, मुझे एम मिल गया, तो तीसरा बचा, उसे हमें मैच करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिक सेम ही आएगा। जब दो आ गए ना, तो जो बच गया तीसरा उसे आप ऐसे कैसे उतार दें। तो इस तरह से आपको बड़ा ध्यान लगा के इसमें यह देखना होता है कि कौन सा एंगल कौन से एंगल के कॉरस्पॉन्डिंग है, उसके हिसाब से सिंबॉलिक फॉर्म लिखनी होती है। जब आपकी सिंबॉलिक फॉर्म लिख जाती है ना, तभी आपकी जो साइड्स होती हैं वो प्रॉपर रेशियो में उन्हें आप दिखा सकते हो, नहीं तो गलती हो जाएगी। चलिए ये सिंबॉलिक फॉर्म बिल्कुल ओके है। अब यहाँ से निकालते हैं कि इन दो ट्राइंगल्स के अंदर आपकी कौन सी साइड्स किस किस के प्रोपोर्शनल है। तो मैं यहाँ से लेता हूँ, पहले ये ले लेता हूँ मैं फर्स्ट और सेकंड, यानी पी एम, यहाँ का first second R M is equal to, अब यहाँ से सेकंड थर्ड लेता हूँ यानी एम क्यू, तो यहाँ से सेकंड थर्ड लूँगा यानी M P is equal to, अब यहाँ से थर्ड और फर्स्ट यानी कि क्यू पी, तो यहाँ से भी थर्ड और फर्स्ट यानी कि पी आर। तो इस हिसाब से ये तीनों जो साइड्स हैं वो इनके बराबर आती है आपकी रेशियो। अब मुझे यहाँ से क्या चाहिए, देखिए मुझे चाहिए यहाँ पे पी एम का स्क्वायर। तो मैं ये देखूँगा कि इनमें से पी एम पी एम मेरा कहाँ कहाँ पे आ रहा है जो मेरा मल्टीप्लाई हो जाए। ये पी एम और ये आर एम है, ये मैंने पहला वाला गलत लिख दिया, ये पी एम और आर एम है, ये ये चीज़।
अब इन तीन रेशियोज में मैं अपनी वही दो रेशियो लूँगा जिनमें क्रॉस मल्टीप्लाई में मेरा पी एम स्क्वायर बन जाता हो, और वो बन रहा है आपका इन दो में। एक तो P M P M P M बन गया और M Q into R M, M Q into R M मेरा इनसे रिजल्ट आ रहा है। तो मैं एक बार इसको फिर से लिख लेता हूँ, इसमें इसका कोई काम नहीं है तो मैं इसको लिख लेता हूँ। P M upon R M is equal to M Q upon M P. M P लिखें या पी एम लिखें बात एक ही है, आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता। और जब आप इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो P M into P M ये हो गया आपका पी एम का स्क्वायर, और जब इन दो नंबरों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो गया आपका M Q into R M, M Q into R M. और देखिए यही आपका रिजल्ट है। आप ऊपर देखिए यही आपको प्रूफ करना था, पी एम का square is equal to M Q, M Q लिखें या क्यू एम लिखें, आगे पीछे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, into R M R M. तो ये क्वेश्चन आपका प्रूफ हो गया, ये सॉल्व हो गया। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, शेयर करना और टेंथ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.